Hello friends and dear student, मैं अयूब खान एक बार आप सभी का sharda sadan group of group of education के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट, पिछले वीडियो में मैंने आपको vector algebra सदिश बीजगणित के बारे में बताया था। इसके काफ़ी क्वेश्चन अपन ने किए भी थे, काफ़ी टॉपिक अपन ने पढ़ भी लिए। आज अपन इसके कुछ डाउट जो है क्लियर करेंगे। देखिए क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, यदि A vector plus B vector dot A vector minus B vector equal to eight और ए vector का मोड जो दिया हुआ वो एट बी vector है और ये कह रहा है कि ए vector तथा बी vector जो है वो आपको ज्ञात करना है। ए vector और बी vector का जो मापांक है, इनका जो परिमाण है वो हमें निकालना है। तो सबसे पहले आपको जो दिया हुआ है सदिश उसको सोल्व करेंगे डियर स्टूडेंट। तो देखिए सबसे पहले हमें क्या दिया हुआ है सॉल्यूशन में, हमें सबसे पहले इसका जो दिया हुआ है A vector plus B vector dot A vector minus B vector is equal to eight दिया हुआ है। जैसे हम दो कोष्टक वाली व्यंजकों को आपस में गुणा करते थे, वैसे इनका डॉट प्रोडक्ट है, दो सदिश है, एक ए प्लस बी है और एक ए माइनस बी है, इनका हमें डॉट करना है। तो सबसे पहले हम करेंगे भाई ए vector का डॉट करेंगे A vector minus B vector के साथ, फिर प्लस में बी vector का डॉट करेंगे A vector minus B vector के साथ में, इक्वल टू एट आपको दिया हुआ है। अब स्टूडेंट इसको गुणा करेंगे अपन ए vector डॉट में A vector minus A vector dot में बी vector प्लस यहां से B vector dot A vector होगा माइनस का B vector dot B vector is equal to eight. अब जैसा कि विद्यार्थियों आपने पढ़ा है कि दो सदिश समान होते हैं, उनका डॉट प्रोडक्ट करते हैं, तो हम जानते हैं इसको मोड ऑफ ए vector का स्क्वायर हम लिख सकते हैं। अब सदिश सदिशों के अदिश गुणा में डॉट प्रोडक्ट में क्रम विनिमेयता नियम की पालना होती है, तो अपन यहां से ये लिख देंगे A vector dot B vector plus A vector dot B vector, और ये हो जाएगा माइनस का हमारे पास में यहां से बी vector के मोड का स्क्वायर इक्वल टू एट। तो ये दोनों तो यहां से कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब हमारे पास क्या रहेगा, मोड ऑफ ए vector का square minus mod of B vector का square is equal to eight, ये रहेगा हमारे पास।
बट हमें यहां पर दिया हुआ ए vector का जो मोड है वो दिया हुआ एट बी vector, तो यहां रखोगे आप एट बी vector का स्क्वायर करोगे आप minus mod of B vector का square is equal to eight. इसको आप ओपन करोगे तो आप लिखोगे चौसठ मोड ऑफ बी vector का square minus mod of B vector is equal to eight. अब यहां से हम जो इसको आगे सोल्व करेंगे, चौसठ प्लस का है और माइनस का एक बी vector दिया हुआ, तो यहां से आएगा तिरसठ मोड ऑफ बी vector का स्क्वायर इज इक्वल टू आठ। मोड ऑफ बी vector का स्क्वायर इज इक्वल टू हो जाएगा आठ बटे में तिरसठ। मोड ऑफ बी vector आप निकालोगे तो ये होगा हमारे पास में रूट आठ बटे में तिरसठ। इसको स्टूडेंट हम आगे हल करेंगे तो आप इसको हल करके लिख सकते हो रूट में चार गुणा दो और नौ गुणा सात, तो ये लिखा जाएगा हमारे पास दो रूट दो बटे में तीन रूट सात। तो इस तरह से हम इसको बी vector का जो परिमाण है वो हम निकाल चुके हैं। इसको आप लिखना चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो दो बटे तीन अंडर रूट में दो बटे सात। अब आपको ए vector दिया हुआ है, लेकिन ए vector का मोड बराबर दिया हुआ है eight B vector, eight B vector का मोड है ये, बी vector का मोड है आपको दिया हुआ है, ये यहां पर, ये यहां जो दिया हुआ हमें, ये हमें दिया हुआ एट इंटू अब हमने यहां से जो है ए vector का जो वैल्यू है वो आप निकाल चुके।
B vector का मोड आप निकाल चुके, अब ए vector का मोड निकालना है तो आप इसको सोल्व करोगे। एट इंटू ये हमें दिया हुआ था दो बटे तीन रूट दो बटे सात, तो इसको लिखोगे सोलह बटे में तीन दो बटे सात। इस तरीके से आपको ए vector का मैग्नीट्यूड निकाल लेना है। क्वेश्चन हमें दिया हुआ था, ये था क्वेश्चन हमारा कि यदि A vector plus B vector dot A vector minus B vector equal to आठ दिया हुआ है और ए vector का मोड बराबर दिया हुआ आठ मोड बी vector, तो आपको कह रहा है ए vector का मोड तथा बी vector का मोड आपको निकालना है। इसको हल करके आपको आपने यहाँ से बी vector का मापांक निकाल लिया, परिमाण निकाल लिया आपने, फिर आप यहाँ से ए vector का परिमाण ऐसे निकाल लोगे वैल्यू रख करके। तो डियर स्टूडेंट ये था अपना पहला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखिए अब, यदि एक मात्रक सदिश ए vector के लिए आपको दिया हुआ ये, तो कह रहा है मोड ऑफ एक्स vector ज्ञात कीजिए। आपको ए vector जो मात्रक सदिश है उसके लिए पूछ रहा है कि ये दिया हुआ है बारह के इक्वल, आपको परिमाण निकालना है, मोड ऑफ एक्स निकालना है यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले स्टूडेंट जो दिया हुआ है उसे सोल्व करेंगे हम। X vector minus A vector, अभी जो क्वेश्चन किया था उसी तरह से इसका डॉट है x vector plus A vector के साथ में इज इक्वल टू हमें दिया हुआ है ट्वेल्व, इज इक्वल टू दिया हुआ है ट्वेल्व। अब हम इसका डॉट प्रोडक्ट करेंगे, जैसे अभी पहला क्वेश्चन किया था अपन ने, X vector dot X vector plus A vector minus A vector dot X vector plus A vector is equal to twelve, ये दिया हुआ स्टूडेंट। इसको सोल्व करोगे आप, X vector dot X vector plus X vector dot A vector minus A vector dot X vector, फिर minus A vector dot A vector equal to twelve. इसको लिख सकते हैं स्टूडेंट अपन, क्योंकि अपन जानते हैं A vector dot A vector equal to होता है मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector का स्क्वायर। ये कंसेप्ट हर जगह काम आ रहा है, जिसको याद रखना है। मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स vector का square plus X vector dot A vector, क्रम विनिमेयता के नियम की पालना करने के लिए इसको लिख दीजिए आप X vector dot A vector, फिर माइनस का मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector का स्क्वायर इक्वल टू ट्वेल्व। तो ये दोनों टर्म कटेंगी यहाँ से, कैंसिल हो जाएंगी।
हमारे पास आया एक्स vector का स्क्वायर माइनस ए vector का स्क्वायर इक्वल टू बारह। अब इसने ये भी कहा है कि जो आपके पास ए vector है वो मात्रक सदिश है, तो मात्रक सदिश का वैल्यू अपन जानते हैं भाई, मात्रक सदिश का परिमाण जो होता है वो एक होता है, तो रख देंगे भाई एक्स vector का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर बराबर बारह, तो एक्स vector का स्क्वायर इज इक्वल टू हो जाएगा बारह प्लस एक, तो एक्स vector का स्क्वायर इक्वल टू आ गया तेरह। अब यहां से आपको एक्स vector का मोड निकालना है, तो आप निकालोगे एक्स vector का मोड इक्वल टू रूट थर्टीन, ये प्लस माइनस में इसका वैल्यू आ जाएगा। इस टाइप से हमें इसका वैल्यू पूछा गया है, जो इस टाइप से आप निकाल लोगे। तो ये था डियर स्टूडेंट हमारा सेकंड वाला क्वेश्चन, सेम वही कंसेप्ट था, A vector dot A vector करके आप मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector का स्क्वायर उसको यूज कर सकते हो, उसकी जगह आप लिख सकते हो ये चीज। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है स्टूडेंट अपना तीसरा क्वेश्चन देखिए। तीसरे क्वेश्चन में आपको तीन सदिश दिए हुए, ए vector, बी vector और सी vector, और इसने ये कहा है हमें कि A vector plus lambda B vector जो है सी vector पर लंब है, तो हमें लैम्डा का जो मान है वो निकालना है। तो ये देखिए स्टूडेंट आप फर्स्ट ऑफ ऑल आपको A vector plus lambda B vector निकाल लेना, फिर इनके अदिश घटकों को, अदिश जो घटक है उनका अपन अदिश गुणनफल करेंगे और फिर उस कंसेप्ट से निकालेंगे। आपको दिया गया है ए vector इक्वल टू दिया हुआ है दो आई के प्लस दो जे के प्लस तीन K cap, B vector is equal to दिया हुआ है माइनस आई के प्लस टू जे के प्लस के cap, C vector is equal to आपको दिया हुआ है थ्री आई के प्लस जे कैप। अब देखिए स्टूडेंट सबसे पहले हमें ये निकालना है, अब आपको यहां से निकाल लेना है A vector plus lambda B vector. ये निकालोगे तो ए vector जो है वो लिखो आप दो आई के प्लस दो जे के प्लस तीन के कैप, फिर plus lambda B vector minus I के प्लस टू जे के प्लस के कैप। सोल्व करेंगे स्टूडेंट इसको हम, तो आप इसको लिख दीजिए दो आई के प्लस दो जे के प्लस तीन के कैप, लैम्डा उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा माइनस का लैम्डा आई के प्लस का टू लैम्डा जे के प्लस का lambda k cap. इसको और इसको साथ लिखेंगे हम तो हमारे पास आएगा दो माइनस लैम्डा आई कैप, फिर प्लस दो प्लस दो लैम्डा जे कैप, फिर प्लस तीन प्लस लैम्डा के कैप। ये हमारे पास स्टूडेंट आ गया A vector plus lambda B vector का वैल्यू। अब इसने यहाँ ये कहा है कि A vector plus lambda B vector C vector पर लंब है, लेकिन A vector plus lambda B vector C vector पर लंब है। भाई लंब है, एक सदिश दूसरे सदिश पर लंब होता है तो हम लिखते हैं भाई A vector plus lambda B vector का डॉट सी वेक्टर के साथ जीरो हो जाएगा। तो इसने कहा कि लैम्डा का जो मान है वो निकालना है, तो आप रखिए यहां से दो माइनस लैम्डा आई के प्लस दो प्लस दो लैम्डा जे के, फिर प्लस तीन प्लस लैम्डा के कैप। इसका जो डॉट है वो हमारे पास दिया हुआ है तीन i cap plus j cap equal to zero. इसको आगे सोल्व करेंगे हम, लिख दीजिए दो minus lambda into three i cap dot i cap, फिर प्लस दो प्लस दो lambda into one j cap dot j cap, फिर प्लस तीन plus lambda into zero k cap dot k cap equal to zero. हम जानते हैं कि डॉट प्रोडक्ट में जो अदिश गुणनफल होता है उसमें लंबवत इकाई सदिश का समान का गुणा करेंगे तो वैल्यू एक होता है। तो आप लिख दीजिए यहां से दो minus lambda into three into one plus दो प्लस दो लैम्डा इंटू वन और इंटू वन, फिर ये जीरो हो जाएगा इज इक्वल टू जीरो। इसको गुणा कर दो अंदर, तीन दूनी छः माइनस तीन लैम्डा प्लस दो प्लस दो lambda is equal to zero. हाँ भाई छः और दो हमारे पास आठ हो गए, तीन माइनस का लैम्डा और प्लस का दो लैम्डा है और माइनस का लैम्डा इक्वल टू जीरो, तो लैम्डा का जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा हमारे पास आठ आ जाएगा। इस टाइप से आपको ये क्वेश्चन सोल्व करना है स्टूडेंट, इसमें कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। आपको तीन सदिश दिए हुए हैं, तीनों सदिशों में से ये कह रहा है कि भाई A vector plus lambda B vector जो है सी वेक्टर पर लंब है, तो लैम्डा का मान आपको ज्ञात करना है। ये इस टाइप से आपको ज्ञात करना है।
आशा करता हूं सभी के ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए डियर स्टूडेंट, हमारे पास A vector B vector C vector मात्रक सदिश इस प्रकार है कि A vector plus B vector plus C vector बराबर जीरो। तो ये कह रहा है कि A vector dot B vector plus B vector dot C vector plus C vector dot A vector का जो मान है वो हमें यहाँ से ज्ञात करना है। तो इसका जो मान है वो कैसे निकालोगे वो देखिए स्टूडेंट आप। सबसे पहले आपको दिया हुआ है यदि ए vector बी vector व सी vector मात्रक सदिश है तो कंसेप्ट हम लिखेंगे भाई A vector equal to B vector equal to C vector का जो मोड है वो एक है, क्योंकि जितने भी सदिश मात्रक सदिश होते हैं उनका परिमाण एक होता है। अब हम जानते हैं लेकिन mod of A vector plus B vector plus C vector का हम होल स्क्वायर करें तो इसके इज इक्वल टू आप लिखोगे A vector plus B vector plus C vector, फिर इसका डॉट करोगे इसी सदिश के साथ, तीनों सदिशों का योगफल है A vector plus B vector plus C vector के साथ। क्योंकि ये कंसेप्ट बार बार यूज हो रहा है, इसको आप अच्छे से क्लियर कीजिए। A vector dot A vector जो होता है मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector का स्क्वायर होता है, ये इसके इक्वल टू दिया हुआ है। अब यहां से ध्यान दीजिए, डॉट प्रोडक्ट करेंगे इसका, ए vector का डॉट करोगे A vector plus B vector plus C vector के साथ, बी vector का डॉट करना है A vector plus B vector plus C vector के साथ में, फिर प्लस सी vector का डॉट करना है वही A vector plus B vector plus C vector के साथ। स्टूडेंट देखिए मल्टीप्लाई करोगे इनका डॉट प्रोडक्ट जो होता है वो कैसे करेंगे, देखो A vector dot A vector plus A vector dot B vector plus A vector dot C vector, फिर plus B vector dot A vector plus B vector dot B vector, फिर plus B vector dot C vector. ये हमने डॉट प्रोडक्ट कर दिया दूसरे वाले का भी। अब तीसरे वाले का कर दो C vector dot A vector plus C vector dot B vector plus C vector dot C vector. ऐसे हमने क्या करना, ए vector का, बी vector का, सी vector का, A vector plus B vector plus C vector के साथ में डॉट कर दिया आपने। अब यहां से आप ऐसे लिख दीजिए student, magnitude of A vector का स्क्वायर plus magnitude of B vector का square plus magnitude of C vector का स्क्वायर। यहां से ये आएगा, यहां से इसका स्क्वायर बन जाएगा, यहां से इसका मैग्नीट्यूड का स्क्वायर बनेगा। अब अगला जो हमें देखिए A vector dot B vector एक ये रहा हमारे पास, दूसरा ये रहा, लेकिन हम जानते हैं भाई अदिश गुणनफल में क्रम विनिमेयता के नियम की पालना होती है। यहां से आप लिख दोगे दो into A vector dot B vector plus B vector dot C vector plus C vector dot A vector, ये हमने लिख दिया। लेकिन यहां पर इसने ये भी कहा है कि तीनों सदिश जो है इकाई सदिश हैं और इकाई सदिश का परिमाण जो है वो एक होता है। यहां रख दीजिए आप एक का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर प्लस दो into A vector dot B vector plus B vector dot C vector plus C vector dot A vector, यह आएगा। यहां से इसको सोल्व करोगे one plus one plus one, फिर plus two into A vector dot B vector plus B vector dot C vector plus C vector dot A vector. और इस साइड में हमारे पास देखिए, क्योंकि तीन सदिशों का योगफल जो जीरो दिया हुआ है तो उनका परिमाण भी जीरो होगा, इधर जीरो आ जाएगा, जीरो का स्क्वायर हो जाएगा जीरो, इधर हमारे पास आएगा तीन प्लस दो into A vector dot B vector plus B vector dot C vector plus C vector dot A vector. यहां से इसको सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा A vector dot B vector plus B vector dot C vector plus C vector dot A vector equal to minus three by two. तो इसका सॉल्यूशन ये आएगा स्टूडेंट, ये हमें यहाँ से फाइंड कर लेना है जो आपको पूछा गया है। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन था अपने आप में। यहाँ भी आपको A vector dot B vector plus B vector dot C vector plus C vector dot A vector आपको ज्ञात करना था, तो ऐसे ही हमें निकाल लेना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है स्टूडेंट हमारा वो देखिए, दो सदिशों ए वेक्टर और बी वेक्टर के जो परिमाण है वो समान है। फिर ये कह रहा है कि यदि इनका जो परिमाण है वो समान है तो इनके बीच का कोण साठ डिग्री है और इनका अदिश गुणनफल एक बटा दो है। तो हमें क्या ज्ञात करना है यहाँ पर, इन दोनों का जो परिमाण है वो यहाँ पर निकालना है, ज्ञात करना है। देखिए स्टूडेंट, इसका जो सॉल्यूशन है वो हम करेंगे। सबसे पहले जो चीजें आपको दी हुई वो लिख दिए। आपको कह रहा है कि परिमाण समान है, ए vector का परिमाण और बी vector का परिमाण बराबर। इसके बाद में आपको थीटा जो दिया हुआ है वो 60 डिग्री है और इनका अदिश गुणनफल मतलब A vector dot B vector बराबर दिया हुआ आपको एक बटा दो। अब इसको हल करेंगे हम, चूंकि कोस थीटा बराबर हम जानते हैं स्टूडेंट क्या होता है, A vector dot B vector बटे में mod of A vector into mod of B vector. Theta का मान आपने रखा यहां पर कोस साठ डिग्री, अदिश गुणनफल यहां दिया हुआ एक बटे दो, दोनों का परिमाण समान है तो ए vector और यहां पर भी ए vector दिया हुआ है। अब हम यहां से लिखेंगे एक बटे दो और यहां पर मोड ऑफ ए vector का स्क्वायर हो जाएगा। कोस साठ का जो वैल्यू है वो हमारे पास कितना है, वन बाई टू हो जाएगा। यहां से आप मोड ऑफ ए vector का जो स्क्वायर है वो निकालोगे एक बटे दो और यहां भी नीचे भी एक बटे दो आ जाएगा, ये वाला कैंसिल आउट हो गए, वैल्यू आ गया वन। हमारे पास ए vector का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर कितना आया, वन आया। ए vector जो आएगा हमारे पास वो आएगा वन, तो आप लिख सकते हो अतः बी vector का मैग्नीट्यूड भी कितना आएगा, वन आएगा, क्योंकि दोनों समान परिमाण के हैं, सदिश दिए हुए हैं। तो ये क्वेश्चन था स्टूडेंट इस टाइप का कि दो सदिशों ए vector तथा बी vector का हमें परिमाण ज्ञात करना है, यदि इनके परिमाण समान है मतलब इनका मोड समान है तो इनके बीच का कोण साठ डिग्री दिया हुआ है, तो कह रहा है इनका अदिश गुणनफल एक बटा दो है, तो दोनों सदिशों का परिमाण निकालना है। समान परिमाण है, अदिश गुणनफल दिया हुआ है, साठ डिग्री का कोण है, तो आप कोस थीटा बराबर ये वाला कंसेप्ट रखोगे फॉर्मूला, इसमें वैल्यू रखोगे, वैल्यू रखने के बाद में आप यहाँ से सोल्व आउट कर सकते हो। ये, ये लिख सकते हो magnitude of A vector equal to magnitude of B vector है। तो ए vector का परिमाण आया हमारे पास एक आया, तो बी vector का परिमाण भी कितना आएगा हमारे पास, एक आएगा। तो ये क्वेश्चन था इस टाइप का स्टूडेंट। तो आशा करता हूं कि आपको आज जो पांच क्वेश्चन बताए गए हैं वो सभी के क्लियर हो गए होंगे। तो लगातार हमारे साथ हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।